हेलो बच्चों, बच्चों कैसे हैं आप लोग? अ, बच्चों आज हम स्टार्ट करेंगे solutions and discussion of DP number 6 of Vector 3D, जिसमें मैं आज आपको इस वीडियो के अंदर पहला जो क्वेश्चन है डीपी 6 का वो मैं आपको बताऊंगा। बच्चों इस क्वेश्चन में पूछा गया for a non zero vector A B C, A का क्रॉस विद बी का डॉट विद सी। बच्चों आपको पता ही होगा कि, अ, ये प्रोडक्ट जो है हमेशा मीनिंगफुल होना चाहिए ना, तो ये प्रोडक्ट अगर मीनिंगफुल है इसके लिए लाजमी सी बात है कि ए का पहले क्रॉस किया गया बी के साथ, and then there is a bracket and then there is dot with C, तो उसके बाद फिर डॉट विद सी रहा होगा, है ना, क्योंकि वेक्टर का डॉट विद वेक्टर ही मीनिंगफुल होता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि बी डॉट सी पहले हुआ है और फिर बाद में उस स्केलर का क्रॉस विद ए लिया गया, ऐसा होता नहीं है, ठीक है, ठीक है बच्चों, ऐसा है। अब बच्चों आपको पता ही है कि ए क्रॉस बी कितना होता है, ए क्रॉस बी होता है mod A mod B sine theta और मल्टीप्लाइड बाय एन कैप, है ना, ये इसका डेफिनेशन होता है। और इसका डॉट विद सी बात करते हैं ना, तो बेसिकली आपको एन कैप का डॉट विद सी सोचना है, तो उसमें क्या आ जाएगा आपका मॉड ए मॉड बी और साइन थीटा तो आएगा ही, और एन कैप और सी के बीच का एंगल मान लेते हैं अपन, अ, अल्फा मान लेते हैं, तो ये आ जाएगा मॉड एन कैप जो कि 1 होगा, mod C multiplied by, uh, alpha बोला मैंने एंगल, तो कॉस ऑफ अल्फा है ना, ये आएगा। अब बच्चों ये बराबर है mod A mod B mod C के, तो इन दोनों को काट दो आप, यानी कि आपका साइन थीटा और कॉस अल्फा जो है वो आपका कितना आ रहा है, 1 आ रहा है। इसमें बच्चों थीटा का एंगल, अ, एंगल का रेंज कितना होगा, 0 से पाई, और अल्फा का भी रेंज है 0 से पाई। तो 1 आने का मतलब एक ही है, क्योंकि ये आपका साइन अल्फा जो है पॉजिटिव ही होगा, ठीक है ना, नेगेटिव नहीं हो सकता, तो ये भी आपका पॉजिटिव ही होगा, तो इसको 1 होना पड़ेगा और इसको भी 1 होना पड़ेगा। और थीटा बच्चों 0 से पाई में एक ही एंगल है, यहाँ पर 90 आएगा, अल्फा एक ही पॉसिबिलिटी है 0। थीटा 90 का मतलब ये हुआ कि ए और बी के बीच का एंगल कितना है, 90 है। लाजमी सी बात है, दो वेक्टर एक प्लेन में होंगे, ठीक। अब इसके बाद ए क्रॉस बी बच्चों ये है ना, this is the direction of A cross B, समझ में आ रहा है क्या, A cross B perpendicular to both A and B. अब बच्चों इस दिशा का और सी वेक्टर का डायरेक्शन क्या है, सेम ही है, एंगल 0 आ रहा है ना, नॉर्मल एन कैप और सी के बीच का एंगल कितना है, 0 है। तो सी वेक्टर क्या है, बेसिकली ए और बी जिस प्लेन में है उसके परपेंडिकुलर के अलोंग है, यानी कि ए और बी के बीच का एंगल तो 90 है, और क्योंकि सी भी नॉर्मल के अलोंग है जिस प्लेन में ए और बी लाई कर रहे हैं, तो सी और ए के बीच का एंगल 90 और सी और बी के बीच का भी एंगल 90 हो गया, ये दोनों 90 90 आ गए, तो सब आपस में परपेंडिकुलर हो गए, तो इसका मतलब सबका एक दूसरे के साथ डॉट कितना आ जाएगा, 0। तो A dot B, B dot C, C dot A 0 है ना, D option is the answer.